Saar Success में आप सभी का स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस टॉपिक का नाम है थ्योरीज ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस और ये जो टॉपिक है ये ऑन डिमांडेड है और यूट्यूब के ऊपर रेयर लेक्चर है। लेकिन इससे पहले कि हम I R theories को अच्छे से डिस्कस करें, मैं आपसे कुछ बातें कहना चाहता हूं जो आज तक मैंने कभी नहीं कही है। मुझे यूट्यूब पर बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जो आपको स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहे होंगे, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स लिखते हैं कि सर आपके लेक्चर्स बहुत अच्छे होते हैं, हेल्पफुल होते हैं, परंतु आपके लेक्चर्स में व्यूज़ बहुत कम आते हैं। और स्टूडेंट्स कहते हैं कि आपकी वीडियोज़ में लाइक्स में व्यूज़ होने चाहिए। और सच पूछूं तो मैं खुद भी हैरान हूं, क्योंकि लेक्चर्स की जो क्वालिटी होती है, जो CONTENT होता है, उसके हिसाब से व्यूज़ बहुत ही कम होते हैं। लेकिन सवाल ये है कि व्यूज़ आखिर कम क्यों हैं? तो इसका जवाब ये है कि वीडियोज़ में लाइक्स और जो ऑडियंस रिटेंशन है वह बहुत ही कम है। कोविड नाइन्टीन के बाद यूट्यूब के जो रूल्स है काफ़ी चेंज हो गए हैं। यूट्यूब के रूल्स कहते हैं कि जिस वीडियो में जितने ज़्यादा लाइक्स होंगे, कमेंट्स होंगे और जितना ज़्यादा ऑडियंस रिटेंशन होगा, यूट्यूब उस वीडियो को ही प्रमोट करेगा, यानी कि वो वीडियो वायरल होगी। जब से मैंने यूट्यूब में पढ़ाना शुरू किया है तब से ही मेरा विज़न ये रहा है कि मैं स्टूडेंट्स की ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर पाऊँ। ऐसे स्टूडेंट्स जो एक्सपेंसिव कोचिंग और एक्सपेंसिव कोर्सेज नहीं ले सकते हैं, उनको मैं काफ़ी हेल्प करूं, उनके लिए मैं दिन रात एक करके उनकी हेल्प करूं। लेकिन मेरा जो ये विज़न है ये तब तक पूरा नहीं हो सकता है जब तक आप वीडियोस को लाइक ना करो और जो ऑडियंस रिटेंशन है उसे अच्छा ना दो, यानी कि वीडियोस को पूरा ना देखो, क्योंकि यूट्यूब के रूल्स ही ये कहते हैं। आपकी स्टडी को मैं अपनी स्टडी की तरह देखता हूँ, इसीलिए आपकी डिमांड पर दिन रात मेहनत करके मैं आपके लिए लेक्चर्स तैयार करता हूँ। अगर आप भी मेरे विजन को अपना विजन मानते हो या फिर आप भी ये चाहते हो कि मेरी इन सभी वीडियोज़ को सभी स्टूडेंट्स देखें, उनके पास पहुँचे, यानी कि यूट्यूब इन्हें प्रमोट करे, तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि इन लेक्चर्स को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और लेक्चर्स को पूरा देखें ताकि सभी स्टूडेंट्स के पास ये लेक्चर्स पहुँचे। Saar Success आपका था, आपका है और हमेशा आपके लिए रहेगा। और इस लेक्चर में मैं आपको एक छोटा सा काम देना चाहता हूँ। इस लेक्चर में आपको वन थाउजेंड लाइक्स देने हैं और वन थाउजेंड लाइक्स देने के बाद मैं नेक्स्ट लेक्चर अपलोड करूँगा। वन थाउजेंड लाइक्स कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है, बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है। आप चाहो तो कुछ ही घंटे में इस टास्क को पूरा कर सकते हैं। अब हम सबसे पहले I R theories के CONTENT को देख लेते हैं। तो I R theories का जो क्रैश कोर्स है उसको हमने टू लेक्चर्स में डिवाइड किया है। आज के लेक्चर में हम टोटल फाइव चैप्टर्स को डिस्कस करेंगे, जिनमें सबसे पहले चैप्टर वन में हम डिस्कस करेंगे I R great debates.
चैप्टर टू में हम डिस्कस करेंगे Idealism को, चैप्टर थ्री में हम डिस्कस करेंगे Realism को, चैप्टर फोर में हम डिस्कस करेंगे Neo Realism को और चैप्टर फाइव में हम डिस्कस करेंगे Constructivism को। वहीं दूसरी तरफ लेक्चर टू में भी हम डिस्कस करेंगे टोटल फाइव चैप्टर्स को, जिनमें हम चैप्टर सिक्स में डिस्कस करेंगे लिबरलिज्म को, चैप्टर सेवन में डिस्कस करेंगे नियो लिबरलिज्म को, चैप्टर एट में डिस्कस करेंगे ट्रेडिशनलिज्म यानी कि इंग्लिश स्कूल को, चैप्टर नाइन में डिस्कस करेंगे बिहेवियरलिज्म को और चैप्टर टेन में डिस्कस करेंगे क्रिटिकल थ्योरीज को। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की पहली चेयर को स्थापित किया जाता है नाइनटीन नाइनटीन को, यानी कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को पहली बार एक एकेडमिक विषय के रूप में स्थापित किया जाता है उन्नीस सौ उन्नीस को और इसको स्थापित किया जाता है यूके की यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ वेल्स में। और ख़ास बात यह है कि जो Woodrow Wilson chair of international politics थी, इसके पहले हेड थे अल्फ्रेड जिमरान। और जो इंटरनेशनल रिलेशन जो शब्दावली है इसके मीनिंग को सबसे पहले कॉइन किया था, वह कॉइंड किया था जेरेमी बेंथम ने सत्रह सौ नवासी को अपनी एक प्रमुख किताब जिसका नाम है principles of morals and legislation. और आईआर के जो प्रिंसिपल्स है इनका डेवलपमेंट होता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। तो जो आईआर की फर्स्ट ग्रेट डिबेट रही है इसको हम जानते हैं रियलिस्टिक आइडियलिस्टिक ग्रेट डिबेट के नाम से, और ये होती है उन्नीस सौ तीस और चालीस के दशक में। और इसका जो की इशू था वह था नाजी जर्मनी, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हिटलर के नेतृत्व में जर्मनी में नाजिज्म की स्थापना हो गई थी और उन्होंने वहां पर डिक्टेटरशिप की स्थापना की थी। तो इसका प्रमुख जो इशू था वो यही था कि नाजिज्म जो था जर्मनी में उसको सॉल्व करना था। तो एक तरफ आपके पास Idealism है, दूसरी तरफ Realism है। तो Idealism फोकस करता है लीग ऑफ नेशंस के ऊपर, यानी कि यह कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति को स्थापित करने के लिए लीग ऑफ नेशंस जैसी संस्थाओं का होना आवश्यक है। और इसी के तहत फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद Woodrow Wilson के चौदह प्रिंसिपल्स के आधार पर ही लीग ऑफ नेशन की स्थापना होती है। वहीं Realism कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एनार्की पाई जाती है, क्योंकि अराजकता ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की महत्वपूर्ण विशेषता होती है। वहीं Idealism फोकस करता है पीस, कॉपरेशन, मोरालिटी और फ्रेटर्निटी जैसी वैल्यूज़ के ऊपर। यह कहता है कि ये सारी चीज़ें अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में संभव है। वहीं Realism दूसरी तरफ फोकस करता है war, national power, national interest और नेशनल जो सिक्योरिटी होती है उसके ऊपर ये फोकस करता है। वहीं Idealism के कुछ थिंकर्स रहे हैं जैसे Immanuel Kant, Woodrow Wilson, Tagore, Nehru, David Held. वहीं दूसरी तरफ Realism के कुछ इंपॉर्टेंट थिंकर्स रहे हैं जैसे Thucydides, Sun Tzu, Kautilya, Machiavelli, Hobbes, Morgenthau and E H Carr. अब हम आईआर की सेकंड ग्रेट डिबेट को अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। तो सेकंड जो आईआर की ग्रेट डिबेट रही है इसको जाना जाता है ट्रेडिशनलिज्म वर्सेस साइंटिसिज्म, और डेविड सिंगर ने इस ग्रेट डिबेट को कहा है two distinct intellectual style of culture. वहीं मॉर्टन कैप्लन ने जो सेकंड ग्रेट डिबेट रही है, यानी कि जिसे हम ट्रेडिशन वर्सेस साइंस डिबेट कहते हैं, इसको कहा है द ग्रेट डिबेट। और जो ये सेकंड ग्रेट डिबेट है ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद आईआर में शुरू होती है। तो एक तरफ है ट्रेडिशनलिज्म और दूसरी तरफ है बिहेवियरलिज्म यानी कि साइंटिसिज्म। क्योंकि बिहेवियरलिज्म साइंस पर फोकस करता है इसीलिए हम बिहेवियरलिज्म को साइंटिसिज्म भी कहते हैं। तो एक तरफ ट्रेडिशनलिज्म फोकस करता है Idealism के ऊपर, यानी कि जो आदर्श है उनके ऊपर, और दूसरी तरफ बिहेवियरलिज्म फोकस करता है एम्पिरिसिज्म यानी कि जो हम अपने अनुभव से सीखते हैं उसके ऊपर। वहीं दूसरी तरफ ट्रेडिशनलिज्म फोकस करता है जो वर्ल्ड में फॉर्मल लीगल इंस्टीट्यूशंस पाए जाते हैं, वैल्यूज पाई जाती हैं यानी कि मूल्य पाए जाते हैं, उनके ऊपर फोकस करता है। वहीं बिहेवियरलिज्म फोकस करता है साइंस, इंटरडिसिप्लिनरी स्टडीज़ और जो वैल्यू फ्री स्टडीज़ होती है इंटरनेशनल रिलेशन में, उन पर फोकस करता है। तो ट्रेडिशनलिज्म के जो की थिंकर्स रहे हैं इनके नाम हैं हेडले बल और मार्टिन वाइट। वहीं बिहेवियरलिज्म के की थिंकर्स रहे हैं मार्टिन कैप्लन, कार्ल ड्यूश और थॉमस शेलिंग। ट्रेडिशनलिज्म के अंतर्गत आता है इंग्लिश स्कूल, वहीं दूसरी तरफ बिहेवियरलिज्म के अंतर्गत आता है game theory, communication theory, system theory, decision making theory. International relation में तीसरी जो ग्रेट डिबेट होती है ये होती है लिबरलिज्म और मार्क्सिज्म के बीच, और ये शुरू होती है 1970 और 80 के दशक में। तो एक तरफ जहां लिबरलिज्म है वहीं दूसरी तरफ मार्क्सिज्म है। लिबरलिज्म फोकस करता है इंडिविजुअलिज्म के ऊपर यानी कि व्यक्तिवाद के ऊपर, वहीं दूसरी तरफ मार्क्सिज्म फोकस करता है सोशलिज्म यानी कि समाजवाद के ऊपर। लिबरलिज्म फोकस करता है ह्यूमन प्रोग्रेस, ह्यूमन रीजन और कॉपरेशन, यानी कि लिबरलिज्म कहता है कि ह्यूमन प्रोग्रेस, ह्यूमन रीजन और जो कॉपरेशन है वह अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के लिए ज़रूरी है, आवश्यक है। वहीं मार्क्सिज्म फोकस करता है कि जो कैपिटलिज्म है यानी कि जो पूंजीवाद है उसको ख़त्म कर दिया जाना चाहिए, और ये स्ट्रेस करता है यानी कि फोकस करता है इंटरनेशनल प्रोलिटेरियनिज्म यानी कि अंतर्राष्ट्रीय जो सर्वहारावाद है उसके ऊपर ये ध्यान केंद्रित करता है। वहीं लिबरलिज्म के कुछ इंपॉर्टेंट थिंकर्स हैं जिनमें शामिल है Immanuel Kant, Michael Doyle, Ernst Haas, Fukuyama, David Mitrany, John Burton. वहीं दूसरी तरफ मार्क्सिज्म के कुछ थिंकर्स हैं जिनमें शामिल है Karl Marx, Lenin, Rosa Luxemburg और डिपेंडेंसी जितने भी थ्योरिस्ट रहे हैं इनमें आते हैं, और जो फ्रैंकफर्ट स्कूल के जो थ्योरिस्ट रहे हैं इनमें शामिल होते हैं।
इंटरनेशनल रिलेशन की जो फोर्थ ग्रेट डिबेट है इसको जाना जाता है रैशनलिज्म वर्सेस रिफ्लेक्टिविज्म डिबेट, और ये शुरू होती है जो पॉजिटिविस्ट थ्योरीज है और जो पोस्ट पॉजिटिविस्ट थ्योरीज है इंटरनेशनल रिलेशन में, उनके बीच डिबेट से ये शुरू होती है। और इसको शुरू किया जाता है 1988 को रॉबर्ट कोहेन के द्वारा इंटरनेशनल स्टडीज़ एसोसिएशन डिबेट में, और इसको जाना जाता है, यानी कि जो ये डिबेट है इसको जाना जाता है एपिस्टेमोलॉजिकल डिबेट, यानी कि जिसमें ये फोकस किया जाता है कि हम किस तरह से चीज़ों को जान सकते हैं, चीज़ों के बारे में हम जानकारी कैसे एकत्रित कर सकते हैं, उसके बारे में इसमें फोकस किया गया। यानी कि जो ऑन्टोलॉजिकल जो चीज़ें हैं, यानी कि जो जड़ वस्तुएं हैं, वस्तुएं हैं, उनके बारे में ना हम जानकर जो चीज़ों के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है, जो जानकारी है, नॉलेज है, उसको हम जानें, इसी का ये मुद्दा था। तो एक तरफ जहां हमारे सामने रैशनलिज्म है, वहीं दूसरी तरफ रिफ्लेक्टिविज्म है। तो रैशनलिज्म फोकस करता है रैशनलिटी और रीज़न के ऊपर, यानी कि जो तर्क है और जो विवेक है उसके ऊपर ये फोकस करता है। ये बोलता है कि जो रीज़न होता है, जो रैशनलिटी होती है, यही सोर्स होता है नॉलेज का, यानी कि ज्ञान को हम केवल तर्क और जो विवेक होता है उसके द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ रिफ्लेक्टिविज्म कहता है कि जो हिस्टोरिसिटी होती है और जो एक्सपीरियंस होता है उसके ऊपर हमें फोकस करना चाहिए, यानी कि इतिहास में जो हम देखते हैं और वहाँ से जो रिफ्लेक्ट होता है, जो एक्सपीरियंस हमें मिलता है, उसी एक्सपीरियंस से हम नॉलेज को गेन कर सकते हैं। तो इन दोनों के बीच यही डिबेट थी और इसी को fourth I R great debate कहा जाता है। चैप्टर नंबर टू में अब हम डिस्कस करेंगे Idealism को, और Idealism को हम हिंदी में कहते हैं आदर्शवाद। तो सबसे पहले अब हम यही समझ लेते हैं कि Idealism क्या है। तो जब हम बात करते हैं Idealism की, तो यह एक अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की ऐसी विचारधारा है या फिर एक ऐसी नीति है जो कि मानव के बारे में ऑप्टिमिस्टिक व्यू यानी कि पॉजिटिव व्यू रखती है, जो कि यह कहती है कि जो इंटरनेशनल एनार्की है ये क्षणभंगुर है, यानी कि अस्थाई है, ये परमानेंट नहीं है। और ये फोकस करती है कि जो कॉस्मोपॉलिटन और जो हारमोनियस वर्ल्ड ऑर्डर है उसको कॉपरेशन या फिर फ्रेटर्निटी के द्वारा स्थापित किया जा सकता है। अब हम Idealism के कोर आइडियाज़ को देख लेते हैं। तो इनमें पहला आइडिया यह है कि Idealism ह्यूमन नेचर को ऑप्टिमिस्टिक मानता है, यानी कि आशावादी मानता है, जो कहता है कि human being peace, cooperation and fraternity चाहता है। और ये बोलता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में नैतिकता यानी कि मोरालिटी पॉसिबल है। और ये फोकस करता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में वर्ल्ड गवर्नमेंट या फिर लीग ऑफ नेशंस जैसी संस्थाएं स्थापित की जानी चाहिए। और ये बोलता है कि इंटरनेशनल स्टेट जो सिस्टम है वह एरेना ऑफ कोऑपरेशन है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सहयोग पॉसिबल है। और ये बोलता है कि डेमोक्रेटाइजेशन एंड इंटरनेशनल लॉज को स्थापित किया जाना चाहिए। और ये वॉर्स एंड जो इंपीरियलिज्म है यानी कि युद्ध और साम्राज्यवाद का खंडन करता है। और ये फिलॉसफी देता है कि व्हाट शुड बी यानी कि क्या होना चाहिए इसको ये मानता है, और व्हाट इज़ इसको ये नकारता है। और नोट करने वाली बात ये भी है कि हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, देख सकते हैं, जिनमें पहला एग्जाम्पल है Woodrow Wilson के 14 प्रिंसिपल्स, दूसरा एग्जाम्पल है केलॉग ब्रिया पैक्ट जो कि 1928 में आया, जिसने बात की कि अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा दिया जाना चाहिए और जो डिस्प्यूट है उनको पीसफुल तरीके से ख़त्म किया जाना चाहिए। वहीं तीसरा एग्जाम्पल है पंचशील जो कि उन्नीस सौ चौवन को नेहरू के द्वारा लाया जाता है। Idealism के की थिंकर्स में शामिल है मार्किस डी कॉन्डरसेट, दूसरा नाम है इमैनुअल कांट, तीसरा नाम है Woodrow Wilson, चौथा नाम है रविंद्रनाथ टैगोर, पांचवा नाम है जवाहरलाल नेहरू, छठा नाम है डेविड हेल्ड, सातवां नाम है रिचर्ड कॉबडन, आठवां नाम है जॉन हॉब्सन, नाइन्थ नेम है नॉर्मन एंजल और टेंथ नेम है अल्फ्रेड जिमरन। मार्क्विस डी कंडरसेट को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो Idealism की विचारधारा है उसको पायनियर करने के लिए यानी कि इसके अग्रदूत के रूप में जाने जाते हैं। और इन्होंने एक इम्पॉर्टेंट राइटिंग लिखी जिसका नाम है sketch for a historical picture of the progress of the human minds, जो कि 1795 को पब्लिश होती है। इसमें इन्होंने एडवोकेसी की, इकोनॉमिक फ्रीडम की, रिलीजियस टॉलरेशन की, लीगल एंड एजुकेशनल रिफॉर्म्स की, वहीं इन्होंने इसमें स्लेवरी के एबोल्यूशन की बात की और साथ में जो वुमेन सफरेज है उसकी भी इन्होंने बात की। इमैनुअल कांट Idealism के बहुत बड़े विचारक रहे हैं, ये जर्मन फिलोसोफर रहे हैं और एनलाइटनमेंट जो एरा था उसके बहुत बड़े सेंट्रल थिंकर रहे हैं, यानी कि बहुत बड़े थिंकर रहे हैं। इन्होंने टू इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स दिए जिनमें पहला है परपेचुअल पीस यानी कि चिरस्थायी शांति और दूसरा है डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी जिसे आगे चलकर माइकल डॉयल ने ग्रहण किया। इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं जिनमें पहला आता है क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन, दूसरा आता है व्हाट इज एनलाइटनमेंट और तीसरा आता है perpetual peace of philosophical sketch. अब हम ये भी समझ लेते हैं कि न्यू Idealism क्या है। तो न्यू Idealism इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एक ऐसी थ्योरी है जो ये वकालत करती है कि जो ग्लोबलाइजेशन हुआ है उसके साथ जो कुछ प्रॉब्लम्स जुड़ी हुई है उसको डेमोक्रेटाइजेशन और जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस है उसकी स्थापना के द्वारा ख़त्म किया जा सकता है। और जो नियो Idealism है इसके दो इम्पोर्टेंट स्कॉलर माने जाते हैं, यानी कि थिंकर माने जाते हैं, जिनमें पहला नाम आता है डेविड हेल्ड का और दूसरा नाम आता है रिचर्ड फॉक का। और ख़ास बात यह है कि रिचर्ड जो फॉक है इन्होंने ग्लोबलाइजेशन फ्रॉम बिलो उसकी बात की और ग्लोबल सिविल सोसाइटी की बात की। तो दोनों ही कंसेप्ट जो इनके हैं उसे आप अच्छे से याद रखें। डेविड हेल्ड भी Idealism के एक प्रमुख विचारक माने जाते हैं। ये ब्रिटिश पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं और ख़ास बात यह है कि पॉलिटिकल थ्योरीज और इंटरनेशनल जो रिलेशन है इसमें इन्होंने काफ़ी काम किया। इन्होंने एक इम्पोर्टेंट आइडिया दिया जिसका नाम है कॉस्मोपॉलिटन मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी। इसके अंतर्गत इन्होंने ये कहा कि जो डेमोक्रेसी है उसको विश्व स्तर पर स्थापित किया जाना चाहिए। इनके कुछ वर्क्स भी रहे हैं जिनमें पहला आता है मॉडल्स ऑफ डेमोक्रेसी, दूसरा आता है democracy and the global order, तीसरा आता है ग्लोबलिज्म एंटी ग्लोबलाइजेशन और चौथा आता है cosmopolitanism ideals and realities. Chapter number three में अब हम डिस्कस करेंगे Realism को। Realism को हम हिंदी में यथार्थवाद कहते हैं। तो सबसे पहले अब हम यही समझ लेते हैं कि Realism क्या है। तो जब हम बात करते हैं Realism की, तो यह इंटरनेशनल रिलेशंस में एक ऐसा डिसिप्लिन है या फिर एक ऐसा स्कूल ऑफ थॉट है जो कि इस बात पर बल देता है कि राज्यों के बीच हमेशा से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कंपटीशन और कॉन्फ्लिक्ट पाए जाते हैं। और साथ में ये बात करता है स्टेटिज्म की, जिसमें जितने भी स्टेट्स होते हैं वे अपने नेशनल पावर, नेशनल इंटरेस्ट और नेशनल सिक्योरिटी पर फोकस करता है। नोट करने वाली बात यह भी है कि मॉर्गेंथ्यू ने एक इंपॉर्टेंट कोट दी जिसमें इन्होंने कहा कि politics is a struggle for power over man, और दूसरी कोट इन्होंने दी जिसमें इन्होंने कहा कि international politics is the struggle for power and use for power among nations. अब हम Realism के कुछ इंपॉर्टेंट आइडियाज़ को देख लेते हैं। तो Realism का पहला आइडिया यह कहता है कि जो ह्यूमन नेचर है वह पेसिमिस्टिक है, यानी कि निराशावादी है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन के अंदर ग्रीड, सेल्फ इंटरेस्ट और पावर के लिए लस्ट पाई जाती है। दूसरा ये कहता है कि जो स्टेट्स होते हैं वो ग्लोबल एक्टर्स होते हैं, क्योंकि स्टेट की ही क्रियाएं यानी कि महत्वपूर्ण भूमिका होती है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। तीसरा ये फोकस करता है कि जो स्टेट्स होते हैं ये केवल survival, self interest, self help और सिक्योरिटी पर फोकस करता है। ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मोरालिटी को कोई स्थान नहीं देता है और ये दोनों रीजन और जो एक्सपीरियंस है उसके ऊपर फोकस करता है।
वॉर को जो है ये प्रेज करता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ये एंडलेस वॉर की बात करता है और ये बोलता है कि जो इंटरनेशनल स्टेट सिस्टम है ये एरेना है अनार्की का, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अराजकता पाई जाती है। दूसरा ये कहता है कि स्टेट्स के पास अनइक्वल पावर होती है। और अगला इसका जो मुख्य पॉइंट है वो ये है कि ये फोकस करता है कि व्हाट इज़, यानी कि क्या है। ये Idealism की तरह इस बात पर फोकस नहीं करता है कि क्या होना चाहिए, व्हाट शुड बी. और ख़ास बात यह है कि जो Realism है आईआर की थ्योरी में ये बिलियर्ड बॉल मॉडल पर फोकस करता है। अब हम बिलियर्ड वॉल्स मॉडल को अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि इस मॉडल के बिना आप Realism को नहीं समझ सकते हैं। तो पहली बात यह है कि इस मॉडल को जितने भी यथार्थवादी विचारक रहे हैं, यानी कि रियलिस्टिक थिंकर रहे हैं, उन्होंने 1950 के दशक में दिया। दूसरी बात यह है कि जो बिलियर्ड बॉल मॉडल है ये स्टेट सेंट्रिक मॉडल है, यानी कि राज्य को महत्वपूर्ण स्थान देता है और ये कहता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है उसमें कुछ स्टेट्स आपस में क्रियाएं करते हैं। और तीसरी बात यह है कि जो बिलियर्ड बॉल मॉडल है ये सजेस्ट करता है कि जिस तरह से बिलियर्ड गेम में जो बिलियर्ड बॉल्स होते हैं वे आपस में इंटरेक्शन करते हैं, सेल्फ कंटेंट यूनिट होते हैं, एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं, एक्सटर्नल प्रेशर डालते हैं और एक दूसरे से टकराते हैं। उसी तरह से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी स्टेट्स इस तरह की क्रियाएं करते हैं, एक दूसरे के साथ टकराते हैं, पावर का प्रयोग करते हैं, अपने इंटरेस्ट को गेन करने के लिए शक्ति महत्वपूर्ण भूमिका उनके लिए निभाती है। वहीं अगला पॉइंट ये है कि ये बोलते हैं कि जो रियलिस्टिक होते हैं वे वॉर और जो नेशनल इंटरेस्ट है उनको बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान देते हैं। वहीं अगला पॉइंट ये है कि ये बोलता है कि जो अनार्की है वह इंटरनेशनल रिलेशन की सबसे महत्वपूर्ण फीचर है। वहीं Realism ये भी कहता है कि जो स्टेट होते हैं, यानी कि जो सॉवरेन स्टेट होते हैं, ये आपस में एक दूसरे के साथ उस तरह से बिहेव करते हैं जिस तरह से बिलियर्ड बॉल्स, यानी कि बिलियर्ड बॉल्स जो गेम है उसमें बिलियर्ड बॉल्स टकराते हैं, मूव करते हैं, एक दूसरे के साथ टकराते हैं। और ख़ास बात यह है कि जो बिलियर्ड बॉल्स मॉडल है ये हाई पॉलिटिक्स में बिलीव करता है। हाई पॉलिटिक्स में हम शामिल करते हैं जैसे पीस एंड पावर, यानी कि पीस एंड पावर के लिए struggle, security, military alliances, anarchy. Realism के तीन इंपॉर्टेंट की कंसेप्ट्स हैं जिनके आधार पर आप Realism को समझ सकते हैं। तो पहला कॉन्सेप्ट ये है कि जो Realism है वह नेशनल इंटरेस्ट पर फोकस करता है, यानी कि Realism कहता है कि जो स्टेट्स होते हैं वे हमेशा से अपने इंटरेस्ट को पूरा करना चाहते हैं।
दूसरा कॉन्सेप्ट है नेशनल पावर, क्योंकि Realism के अनुसार जो राज्य हैं उनके लिए नेशनल पावर मीन भी है और एंड भी है। और तीसरा कॉन्सेप्ट है नेशनल सिक्योरिटी, हर स्टेट अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में खुद को सिक्योर करना चाहते हैं। वहीं दूसरी तरफ Realism के कुछ एलिमेंट्स भी है, जिनमें पहला एलिमेंट है स्टेटिज्म, यानी कि Realism कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में स्टेट्स की एक्टर्स होते हैं, इसीलिए यह स्टेटिज्म की बात करता है। दूसरा पॉइंट है सेल्फ हेल्प, यानी कि जितने भी स्टेट्स है अपने बारे में ही अच्छा सोचते हैं, अपना ही अच्छा करना चाहते हैं। और तीसरा एलिमेंट है सर्वाइवल, क्योंकि प्रत्येक स्टेट अपने आप को पावरफुल बनाना चाहते हैं, इतना शक्तिशाली बनाना चाहते हैं कि उनका अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में वर्चस्व स्थापित हो सके। वहीं दूसरी तरफ Realism के कुछ इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स भी है, जिनमें पहला प्रिंसिपल है बैलेंस ऑफ पावर। स्टेट के बीच बैलेंस ऑफ पावर होगा क्योंकि सभी स्टेट्स पावर को गेन करने के लिए प्रयासरत रहते हैं। दूसरा प्रिंसिपल है बैलेंस ऑफ थ्रेट, और इसको दिया स्टीफन एम वॉल्ट ने। इसका मतलब ये है कि जो थ्रेट होता है, भय होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, उसमें भी बैलेंस होगा क्योंकि हर स्टेट शक्ति को प्राप्त करना चाहता है। वहीं तीसरा प्रिंसिपल है इसका सिक्योरिटी डायलेमा थ्योरी, और इसको दिया था जॉन एच हर्ज ने। इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो सिक्योरिटी है, यानी कि जो सुरक्षा है, उसका भय हमेशा से रहता है क्योंकि सभी स्टेट्स पावरफुल होते हैं, सिक्योरिटी सुनिश्चित करना चाहते हैं। वहीं इसका अगला प्रिंसिपल है हेजेमोनिक स्टेबिलिटी थ्योरी, और इसको दिया था गिल्पिन ने। इसका मतलब ये है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में स्टेबिलिटी होती है क्योंकि जो पावरफुल स्टेट्स होते हैं वे अपनी शक्ति का प्रदर्शन करके हेजेमनी स्थापित करके स्टेबिलिटी प्रदान करते हैं। Realism में प्रमुख थिंकर आते हैं Sun Tzu, दूसरे आते हैं Thucydides, तीसरे आते हैं Kautilya, चौथे आते हैं निकोलो मैकियावेली, पांचवें आते हैं हॉब्स, छठे आते हैं ई एच कार, सातवें आते हैं मॉर्गनथाउ, आठवें आते हैं जॉर्ज कैनन, नाइन्थ आते हैं रेमंड एरो और टेंथ आते हैं हेनरी किसिंजर, ग्यारहवें आते हैं रिनॉल्ड नेबुर और बारहवें आते हैं निकोलस स्पाइकमैन। अब हम Realism के टाइप्स को देख लेते हैं। तो पहले प्रकार का जो Realism है इसको हम कहते हैं क्लासिकल Realism. तो इसमें कुछ थिंकर्स आते हैं, जैसे इसमें पहला जो थिंकर है इनका नाम है Sun Tzu, दूसरे थिंकर का नाम है Thucydides, तीसरे थिंकर का नाम है Kautilya, चौथे थिंकर का नाम है मैकियावेली और पांचवें थिंकर का नाम है हॉब्स। हालांकि नोट करने वाली बात यह है कि मॉर्गेंथ्यू को भी क्लासिकल रियलिस्टिक थिंकर माना जाता है, लेकिन मैंने इनको कंटेम्प्रेरी जो Realism है उसमें रखा है क्योंकि टाइम की दृष्टि से ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद आते हैं।
अब हम सबसे पहले Sun Tzu को अच्छे से समझ लेते हैं। तो ये चाइनीज स्टेट क्राफ्ट रहे हैं और ख़ास बात यह है कि इन्होंने 475 बीसी में द आर्ट ऑफ वॉर लिखी। इसको आपको अच्छे से याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो ख़ास बात यह है कि इंटरनेशनल जो रिलेशन थ्योरी है उसमें इनको सबसे पहले रियलिस्टिक थिंकर माने जाते हैं और इन्होंने जो मिलिट्री स्ट्रेटेजी है उसकी बातचीत की थी। Thucydides को Realism के सबसे महत्वपूर्ण विचारक माने जाते हैं। तो Thucydides एथेनियन हिस्टोरियन और जनरल रहे हैं और इन्होंने एक इंपॉर्टेंट कृति लिखी जिसका नाम है the history of the Peloponnesian war, जो कि 431 बीसी को पब्लिश होती है। इनको जाना जाता है फादर ऑफ साइंटिफिक हिस्ट्री और इनको साथ में फादर ऑफ पॉलिटिकल Realism और जो क्लासिकल Realism है उसके फादर के रूप में इन्हें जाना जाता है। इन्होंने अपनी प्रमुख कृति the history of Peloponnesian war में जो एथेंस और स्पार्टा के बीच 30 वर्षीय युद्ध हुआ था उसका जिक्र किया है और इन्होंने पॉलिटिकल जो Realism है या फिर जो क्लासिकल Realism है उसकी चार वैल्यूज़ की बात की है। तो इनमें पहली वैल्यूज़ आती है पॉलिटिकल फेट, दूसरी आती है नेसेसिटी एंड सिक्योरिटी, तीसरी आती है पॉलिटिकल सर्वाइवल और चौथी आती है सेफ्टी। तो ये कहते हैं कि इन्हीं चार वैल्यूज़ को स्टेट अपनाता है, स्टेट काम करता है। अब हम ये भी समझ लेते हैं कि Thucydides ट्रैप क्या है। तो जो Thucydides ट्रैप शब्दावली है इसको American political scientist Graham T Allison ने कॉइंड किया था। तो जो Thucydides ट्रैप शब्दावली है इसको सबसे पहले Thucydides ने अपनी प्रमुख कृति history of the Peloponnesian war में एक कोट के रूप में यूज़ किया था, जिसमें इन्होंने कहा था कि जो एथेंस और स्पार्टा है उसके बीच जो 30 वर्षीय युद्ध चल रहा था उस समय स्पार्टा एक डोमिनेंट पावर था और एथेंस एक एमर्जिंग पावर था। तो एथेंस का एक एमर्जिंग पावर के रूप में होना स्पार्टा को भय दे रहा था, इसी को Thucydides ट्रैप कहा जाता है। तो सिंपल भाषा में हम यही कह सकते हैं कि Thucydides ट्रैप एक ऐसी शब्दावली है जब एक राइजिंग पावर डोमिनेंट पावर को भय दे, फियर दे। और एलिसन ने अपनी प्रमुख कृति 2017 में जो पब्लिश होती है इसका नाम था डिस्टाइंड ऑफ वॉर। इसमें Thucydides जो ट्रैप है इस शब्दावली को रीयूज किया और इन्होंने इसको चाइना और यूएस के संदर्भ में यूज किया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यूएस एक डोमिनेटेड पावर है और चाइना एक एमर्जिंग पावर है। तो इस तरह से जो चाइना है वह यूएस को खतरा दे रही है, भय दे रही है। क्लासिकल Realism में अगला इंपॉर्टेंट नाम आता है Kautilya का। Kautilya एंशिएंट इंडिया के पॉलीमैथ, एक teacher, author, strategist, philosopher, economist, jurist और मौर्यन एम्पायर के रॉयल एडवाइजर रहे हैं।
इनको जाना जाता है इंडियन मैकियावेली के रूप में और ख़ास बात यह है कि ये ऐसे फर्स्ट रियलिस्टिक थिंकर माने जाते हैं जिन्होंने थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल सिस्टम दिया, बैलेंस ऑफ पावर की बात की और पावर ऑफ पॉलिटिक्स की बात की। इन्होंने अपनी प्रमुख कृति अर्थशास्त्र में मंडल थ्योरी को दिया, जिसे आज भी अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में बहुत ही महत्वपूर्ण थ्योरी माना जाता है। इन्होंने चार प्रकार के साधनों की बात की जिससे हम अपना एंड प्राप्त कर सकते हैं, साम, दाम, दंड और भेदा। वहीं इन्होंने सिक्स फोल्ड पॉलिसी की बात की जिसमें शामिल आता है संधि, विग्रह, आसना, यान, संश्रय और द्वैधी भाव। इन सभी चीज़ों को मैंने इंडियन फॉरेन पॉलिसी के क्रैश कोर्स में अच्छे से डिस्कस किया है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। जर्मन सोशियोलॉजिस्ट मैक्स वेबर ने अपनी प्रमुख कृति पॉलिटिक्स एज अ वोकेशन में Kautilya की तुलना मैकियावेली से करते हुए कहा था कि truly radical Machiavellianism compare to it Machiavelli's the Prince is harmless. इसमें बेसिकली इन्होंने ये कहा कि जो मैकियावेली की द प्रिंस है और उसमें जो मैकियावेली की थॉट्स है वह Kautilya का जो अर्थशास्त्र है उसमें उग्र है, यानी कि मैकियावेली से ज़्यादा उग्र Kautilya के थॉट है। क्लासिकल Realism के अगले इंपॉर्टेंट थिंकर है मैकियावेली। तो ये Italian diplomat, author, philosopher and historian रहे हैं जिन्होंने रेनेसा के टाइम अपने जीवन को जिया था, यानी कि रेनेसा को करीब से देखा था। इन्होंने दो इंपॉर्टेंट कृति लिखी जिनमें पहली आती है द प्रिंस और दूसरी आती है द आर्ट ऑफ वॉर। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने कहा कि जो लॉयन और फॉक्स की पॉलिसी है, यानी कि पावर और जो डिसेप्शन है, इसको इन्होंने फॉरेन पॉलिसी के लिए अनिवार्य एलिमेंट बताया। इन्होंने कहा कि वॉर स्टेट की सुदृढ़ता के लिए, यानी कि स्ट्रॉन्ग स्टेट के लिए आवश्यक है। और इन्होंने क्लासिकल Realism की फोर वैल्यूज़ को मेंशन किया, जिनमें पहली है पॉलिटिकल एजिलिटी, दूसरा है अपॉर्चुनिटी एंड सिक्योरिटी, और तीसरा है इसमें पॉलिटिकल सर्वाइवल, और चौथा इसमें आता है सिविक कल्चर। थॉमस हॉब्स को भी क्लासिकल Realism के एक महत्वपूर्ण स्कॉलर या फिर थिंकर के रूप में देखा जाता है। थॉमस हॉब्स इंग्लिश फिलोसोफर रहे हैं और रियलिस्टिक थिंकर रहे हैं और इनको जाना जाता है फादर ऑफ ब्रिटिश Realism. और ख़ास बात यह है कि इनको कंसिडर किया जाता है एक ऐसा थिंकर जिन्होंने मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसॉफी की नींव रखी। इन्होंने अपनी प्रमुख कृति लेवाइथान को सोलह सौ इक्यावन में लिखा और इन्होंने कहा कि जो स्टेट्स होते हैं उनके बीच परमानेंट पीस स्थापित नहीं हो सकती है। और इन्होंने क्लासिकल Realism की फोर वैल्यूज़ को डिस्कस किया, जिनमें पहली आती है पॉलिटिकल बिल, दूसरी आती है सिक्योरिटी डायलेमा, और तीसरी आती है पॉलिटिकल सर्वाइवल, और चौथी आती है पीस एंड फेलिसिटी। वहीं दूसरी तरफ कंटेम्प्रेरी Realism में भी कुछ इंपॉर्टेंट थिंकर्स आते हैं, जिनमें पहला नाम आता है ई एस कार का, दूसरा नाम आता है मॉर्गनथाउ का। हालांकि मॉर्गनथाउ को क्लासिकल रियलिस्ट के रूप में जाना जाता है क्योंकि इनके जो विचार है वो क्लासिकल जितने भी रियलिस्ट रहे हैं उनसे मिलते जुलते हैं। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने क्लासिकल Realism को रिवाइज किया। तीसरे थिंकर का नाम आता है जॉर्ज कैनॉन, चौथे थिंकर का नाम आता है रेमंड एरो, पांचवें थिंकर का नाम आता है हेनरी किसिंजर, छठे थिंकर का नाम आता है रिनॉल्ड नेबुर और सातवें थिंकर का नाम आता है निकोलस स्पाइकमैन। अब हम सबसे पहले ई एच कार को अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। तो E H Carr British historian, diplomat, journalist और इंटरनेशनल रिलेशंस थ्योरिस्ट रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ई एच कार ने अपनी एक प्रसिद्ध किताब लिखी जिसका नाम है ट्वेंटी ईयर क्राइसिस, जो कि 1939 को पब्लिश होती है। और इस किताब को Realism यानी कि जो मॉडर्न Realism है उसके ऊपर लिखी गई पहली किताब मानी जाती है। और इसी किताब यानी कि जो ई एच कार है इन्होंने ही मॉडर्न Realism की आधारशिला रखी। और इनका जो किताब है ट्वेंटी ईयर क्राइसिस जो कि 1939 को पब्लिश होता है, इसे आप अच्छे से याद रखें। Realism के सबसे इंपॉर्टेंट थिंकर का नाम है हंस जे मॉर्गनथाउ और ये जर्मन अमेरिकन ज्यूरिस्ट और पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं। खास बात यह है कि इनको क्लासिकल रियलिस्ट के नाम से जाना जाता है और मैंने पहले भी कहा कि क्यों इनको क्लासिकल रियलिस्ट कहा जाता है और क्यों ये कंटेम्प्रेरी Realism में आते हैं। इनको father of twenty century realism और कंटेम्प्रेरी Realism के रूप में जाना जाता है। और ये इंटरनेशनल रिलेशन में ऐसे पहले रियलिस्टिक थिंकर रहे हैं जिन्होंने आईआर में जो Realism है उसको थ्योरीज दी। और ख़ास बात ये भी है कि इनको इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के पोप के रूप में जाना जाता है। इन्होंने जो न्यूक्लियर एरा है इसको golden age of balance of power के रूप में देखा और इन्होंने एक इम्पोर्टेंट टर्म दी जिसका नाम है एनिमस डोमिनेंडी, जिसका मतलब होता है लस्ट फॉर पावर, यानी कि जो स्टेट्स होते हैं उनके बीच हमेशा से पावर के लिए एक लस्ट होती है, स्ट्रगल चलता रहता है। और इनका जो Realism है इसको ट्रांसेंडेंटल Realism भी कहा जाता है क्योंकि इसका मतलब ये होता है कि जो नेशनल इंटरेस्ट्स हैं ये इम्पोर्टेंट होते हैं सब स्टेट्स के लिए और इसमें मोरालिटी के लिए कोई स्पेस नहीं है, कोई जगह नहीं है। अब हम हंस मॉर्गनथाउ की कुछ इंपॉर्टेंट कोट्स को भी देख लेते हैं। तो पहली कोट ये है कि ये कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति शक्ति के लिए संघर्ष होता है। दूसरा कोट ये देते हैं कि मनुष्य इसलिए नहीं लड़ते हैं कि उनके पास हथियार होते हैं, बल्कि वे हथियार इसीलिए इकट्ठा करते हैं क्योंकि वे लड़ना चाहते हैं। वहीं इनकी अगली कोटेशन ये है कि जो पावर है उसका मतलब होता है कि जो दूसरे होते हैं उनका जो माइंड और जो एक्शंस होता है उनको कंट्रोल करना ही शक्ति कहलाता है। वहीं जी ए गोसावी ने कहा है कि जो Realism और मॉर्गनथाउ है उनमें कोई अंतर नहीं है। और नोट करने वाली बात यह भी है कि मॉर्गनथाउ ने तीन प्रकार की फॉरेन पॉलिसी के बारे में बताया है।
जिनमें पहला ये कहते हैं स्टेटस को, यानी कि एक ऐसी विदेश नीति जो यथास्थिति में विश्वास रखती है, यानी कि जैसा है उस पर ही बल देती है, कोई बदलाव नहीं करती है। वहीं दूसरी प्रकार की है रिविजनिस्ट, यानी कि जो समय के अनुसार अपने में बदलाव लाते हैं, अपने जो एक्शंस, पॉलिसीज, विदेश नीति है उसको बदलते हैं। वहीं तीसरा है इंपीरियलिस्ट, इसका मतलब ये होता है कि कोई स्टेट अपने स्टेट को पावरफुल बनाने के लिए, बड़ा करने के लिए, एक्सपेंड करने के लिए इंपीरियलिस्टिक जो पॉलिसी है उसको अपनाते हैं। मॉर्गेंथाउ के स्क्रीन पर जितने भी आपको वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर ले, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम Hans Morgenthau के सिक्स प्रिंसिपल्स को अच्छे से देख लेते हैं। तो पहला प्रिंसिपल ये कहता है कि जो पॉलिटिक्स है उसको ऑब्जेक्टिव लॉ के द्वारा गवर्न किया जाता है और उन ऑब्जेक्टिव लॉज की जो जड़ें हैं मानवीय स्वभाव में पाई जाती है, क्योंकि मानव हमेशा से शक्ति को चाहता है, सिक्योरिटी को चाहता है और सेल्फ हेल्प में विश्वास करता है। वहीं दूसरा प्रिंसिपल ये कहता है कि जो राष्ट्रीय हित होते हैं उनको राष्ट्रीय शक्ति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, क्योंकि शक्ति के द्वारा ही अपने हितों की पूर्ति कोई भी स्टेट करता है। अगला प्रिंसिपल ये कहता है कि जो इंटरेस्ट होते हैं वो डायनामिक होते हैं, बदलते रहते हैं। वहीं अगला प्रिंसिपल ये है कि जो मॉरल प्रिंसिपल्स हैं उनको पॉलिटिक्स में लागू नहीं किया जा सकता है, यानी कि मोरालिटी की अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कोई जगह नहीं है। वहीं अगला कहता है कि जो एक स्टेट की मॉरल एस्पायरेशन होती है और जो यूनिवर्सल मॉरल प्रिंसिपल होते हैं उनमें डिफरेंस होता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मोरालिटी को कोई जगह नहीं है, जबकि जो स्टेट होता है, नेशन होता है, उसकी जो डोमेस्टिक लेवल है वहाँ पर एक अलग तरह की मोरालिटी होती है। और अगला प्रिंसिपल कहता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो स्वायत्त होती है, दूसरे विषयों से अलग होती है, उनके अधीन नहीं होती है। आपको और भी कुछ इंपॉर्टेंट राइटिंग्स याद रखनी है, जैसे हेनरी किसिंजर लिखते हैं डिप्लोमेसी, वहीं रेमंड एरो लिखते हैं पीस एंड वॉर, और वहीं दूसरी तरफ रेनॉल्ड नेबुर लिखते हैं moral man and immoral society, वहीं निकोलस स्पाइकमैन लिखते हैं America's strategy in world politics. Realism का अगला प्रकार आता है क्लासिकल Realism. तो जब हम बात करते हैं क्लासिकल Realism की, तो इसके फाउंडर यानी कि सबसे बड़े थिंकर माने जाते हैं फरीद जकारिया को। और जो नियो क्लासिकल Realism शब्दावली है इसको 1998 को वर्ल्ड पॉलिटिक्स रिव्यू आर्टिकल में गिडन रोज ने कॉइंट किया था। और जब हम बात करते हैं नियो क्लासिकल Realism की, तो यह नियो रियलिस्ट जो थ्योरीज है और जो क्लासिकल रियलिस्ट थ्योरीज है उसका एक कॉम्बिनेशन रूप है, यानी कि मिला जुला रूप है।
और नियो क्लासिकल Realism कहता है कि जो फॉरेन पॉलिसी होती है वो प्रोडक्ट होता है इंटरनेशनल जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, डोमेस्टिक इन्फ्लुएंस होते हैं और जो कॉम्प्लेक्स रिलेशन पाए जाते हैं दो कंट्रीज़ के बीच, उसका ही फ्रूट, उसका ही नतीजा फॉरेन पॉलिसी होती है। और इसके कुछ इंपॉर्टेंट अदर थिंकर्स रहे हैं जैसे Randall Squler, Robert Jervis, Anders Bybell, Colin Duke, Jeffrey Taliaferro, Steven Lobel, Ashley Toze, Nicholas Kitchen and Robert Wishart. Realism का अगला प्रकार आता है स्ट्रक्चरल Realism. तो इसको सबसे पहले प्रोपाउंड किया था रूजो ने अपनी प्रमुख कृति द स्टेट ऑफ वॉर में। और ख़ास बात यह है कि ये बोलता है कि जो ह्यूमन नेचर होता है वो कोई एनार्किक नहीं होता है, यानी कि केओटिक नहीं होता है, जबकि जो एनार्की होती है ह्यूमन के अंदर, जैसे फियर, जेलसी, डाउट, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो ह्यूमन नेचर को क्रिएट करती है। और 1970 के दशक में Kenneth Waltz ने जो स्ट्रक्चरल Realism है उसको Neo Realism के रूप में प्रोपाउंड किया, रिवाइज्ड किया था। Realism का अगला प्रकार है क्रिश्चियन Realism. तो क्रिश्चियन जो Realism है इसके जो फादर है उनको जाना जाता है रिनोल्ड नेवर को। और ख़ास बात यह है कि जो क्रिश्चियन Realism है ये एक पॉलिटिकल थियोलॉजी है क्रिश्चियन ट्रेडिशन में, यानी कि इंटरनेशनल रिलेशन में। और ख़ास बात यह भी है कि इसमें जो Realism है उसको थियोक्रेसी यानी कि धर्म तंत्र के साथ जोड़ा जाता है। और इसकी तीन इंपॉर्टेंट अजम्पशंस है। पहली सिनफुलनेस ऑफ ह्यूमैनिटी, दूसरी फ्रीडम ऑफ ह्यूमैनिटी और तीसरी है validity and seriousness of the great commandment. वहीं दूसरी तरफ स्ट्रेटेजिक Realism जो शब्दावली है इसको कॉइंड किया था थॉमस शेलिंग ने। यह भी Realism का एक बहुत ही बड़ा प्रकार है। थॉमस शेलिंग ने अपनी प्रसिद्ध कृति जिसका नाम है द स्ट्रेटेजी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, जो कि 1960 को पब्लिश होती है, इसमें लिखा था कि जो लीडर्स होते हैं वे स्ट्रेटेजिकली सोचते हैं, यानी कि जो उनके डिप्लोमेटिक और मिलिट्री इश्यूज होते हैं उसके साथ लॉजिकली डील करते हैं। और जो Realism है ये मेनली फोकस करता है कि फॉरेन पॉलिसी में किस तरह से डिसीजन मेकिंग होती है। और थॉमस शेलिंग कहते हैं कि जो लीडर्स होते हैं ये डिप्लोमेटिक और मिलिट्री प्रॉब्लम्स इस तरह से सॉल्व करें कि उसमें वे तर्क यानी कि लॉजिक को इंक्लूड करें और जो अपनी एक्टिविटीज़ है उसको सक्सेस करें। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो स्ट्रेटेजिक Realism है ये फोकस करता है कि जो फॉरेन पॉलिसी होती है उसमें डिसीजंस किस तरह से लिए जा सकें जिससे पर्टिकुलर जो स्टेट है उसको फ़ायदा हो। नेक्स्ट प्रकार का जो Realism है इसका नाम है लॉजिकल चॉइस Realism. तो इस आइडिया को दिया था John Grieco and Stephen D Krasner ने। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो लॉजिकल चॉइस Realism है ये बोलता है कि स्टेट बिहेव करता है लॉजिकली, यानी कि जो स्टेट होता है वो तर्कपूर्ण सोचता है अपना फ़ायदा और जो नफ़ा है उसके बारे में अच्छे से विचार करता है, क्योंकि स्टेट के पास भी रीज़न होता है, लॉजिक होता है, तर्क होता है। अब हम ऑफेंसिव और डिफेंसिव Realism को अच्छे से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले अब हम बात कर लेते हैं ऑफेंसिव Realism की। तो जो ऑफेंसिव Realism का आइडिया है इसको दिया था जॉन मर्शाइमर ने अपनी प्रसिद्ध कृति जिसका नाम है the tragedy of great power politics, जो कि 2001 को पब्लिश होती है। तो वहीं ऑफेंसिव जो Realism है ये बात करता है पावर मैक्सिमाइजर की, यानी कि स्टेट को अधिक से अधिक शक्ति को गेन करना चाहिए, ये सिक्योरिटी मैक्सिमाइजर नहीं है। वहीं दूसरे प्रकार का Realism आता है डिफेंसिव Realism. तो जो डिफेंसिव Realism का आइडिया है इसको दिया था मिशेल मास्टनड्यूनो ने, और ख़ास बात यह है कि इन्होंने लिखी unipolar politics realism and state strategies after the cold war, जो कि 1999 को पब्लिश होती है। इसमें इन्होंने कहा कि जो स्टेट होता है वह सिक्योरिटी मैक्सिमाइजर होता है, उसको अपनी सुरक्षा को अधिक से अधिक सुनिश्चित किया जाना चाहिए, पावर मैक्सिमाइजर की ये बात नहीं करता है। वहीं जो दूसरा Neo Realism है इसको हम चैप्टर 4 में डिस्कस करेंगे। अब हम लास्ट में Realism की आलोचना को देख लेते हैं, क्योंकि आपकी समझ के लिए ये भी बहुत ही ज़रूरी है। तो पहली बात यह है कि Realism वॉर को सपोर्ट करता है, एक्सपेंशनिज्म और फिर इंपीरियलिज्म को सपोर्ट करता है, जबकि पीस और कॉपरेशन को नेग्लेक्ट करता है, जिस वजह से इसकी आलोचना की जाती है। वहीं दूसरा पॉइंट ये है कि Kenneth Waltz और जो टकर जैसे विद्वान हैं वे इसे रियलिस्टिक अप्रोच नहीं मानते हैं। इसकी तीसरी आलोचना इस आधार पर की जाती है कि जस्टिन रोजेनबर्ग जैसे विद्वान इसे अनहिस्टोरिकल अप्रोच मानते हैं। वहीं इसकी अगली आलोचना इस आधार पर होती है कि खुद रिनॉल्ड नेबुर ने इसे चाइल्ड्रन ऑफ डार्क कहा है, यानी कि तिमिर पुत्र कहा है। वहीं इसकी आलोचना इस बेस पे भी होती है कि एन टिकनर ने खुद मॉर्गेंथ्यू का जो Realism है इसको एक एक्सप्रेशन ऑफ मैस्कुलिनिटी के रूप में देखा है। वहीं इसकी आलोचना इस वजह से भी होती है कि सैमुअल हंटिंगटन ने Realism को फॉल्ट लाइंस के रूप में देखा, क्योंकि इन्होंने कहा कि जो युद्ध है वो स्टेट के बीच नहीं बल्कि जो सिविलाइजेशंस है उनके बीच होगा। वहीं इसकी अगली आलोचना इस बेस पे होती है कि स्टेनले हॉफमैन ने Realism को एक पावर मोनिज्म के रूप में देखा, जो केवल पावर को ही अपना मुद्दा बताता है, अपना इश्यू बताता है। चैप्टर नंबर 4 में अब हम डिस्कस कर लेते हैं Neo Realism को। तो सबसे पहले अब हम यही समझ लेते हैं कि Neo Realism क्या है।
इसको हम हिंदी में कहते हैं नव यथार्थवाद, और ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एक ऐसी थ्योरी है जो इस बात पर बल देती है कि इंटरनेशनल रिलेशन में जो स्टेट्स होते हैं इनके बीच पावर पॉलिटिक्स होती है, कॉन्फ्लिक्ट चले रहते हैं, कंपटीशन होता रहता है और सिक्योरिटी को प्राप्त करने के लिए हमेशा से प्रयासरत रहते हैं और कॉपरेशन की कोई जगह नहीं होती है। Kenneth Waltz ने एक इंपॉर्टेंट कोट दी है जिसमें इन्होंने लिखा है कि in crucial situations however the ultimate concern of states is not for power but security. इसमें ये कह रहे हैं कि स्टेट्स जो होते हैं वो हमेशा से पावर के लिए नहीं लड़ते हैं बल्कि सिक्योरिटी को प्राप्त करने के लिए लड़ते हैं, यानी कि हर स्टेट खुद को सिक्योर करना चाहता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। Neo Realism का जन्म 1979 को उस समय होता है जब Kenneth Waltz के द्वारा एक इंपॉर्टेंट कृति लिखी जाती है जिसका नाम है थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, और ये 1979 को पब्लिश होती है। और जो Neo Realism है इसको स्ट्रक्चरल Realism के नाम से जाना जाता है। और ख़ास बात यह है कि जीन जैकस रूसो ने अपनी प्रमुख कृति द स्टेट ऑफ वॉर में सबसे पहले स्ट्रक्चरल Realism को प्रतिपादित किया था और उसको फिर बाद में Kenneth Waltz ने 1979 में फिर से रिवाइज्ड किया था। और जॉन मर्शाइमर ने जो वॉल्ट का स्ट्रक्चरल Realism है इसको डिफेंसिव Realism कहा। अब हम Neo Realism के कुछ इंपॉर्टेंट आइडियाज़ को डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला आइडिया यह है कि यह फोकस करता है इंटरनेशनल सिस्टम और जो इंटरनेशनल रिलेशन में कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं उनके अध्ययन पर यह फोकस करता है। यह बोलता है कि हमें स्टेट की अपेक्षा जो इंटरनेशनल स्ट्रक्चर्स होते हैं उसको समझना होगा, उसका अध्ययन करना होगा। और यह Realism की तरह कहता है कि जो एनार्की है वह अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की मुख्य विशेषता होती है। हालांकि इसने ह्यूमन नेचर को बहुत कम इंपॉर्टेंस दी और इसने ये भी कहा कि मल्टीपोलर की अपेक्षा जो बायपोलर सिस्टम होता है वह अंतर्राष्ट्रीय शांति और स्थिरता के लिए आवश्यक है। इन्होंने ये भी कहा कि स्टेट ही केवल मुख्य एक्टर नहीं होते हैं बल्कि नॉन स्टेट एक्टर्स जैसे N G Os, M N Cs, T N Cs ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। और इन्होंने जो डिप्लोमेसी है या फिर स्टेट क्राफ्ट है इसको भी कम इंपॉर्टेंस दी और इन्होंने कहा कि जो स्टेट है वे केवल सेल्फ हेल्प करते हैं, यानी कि खुद की सहायता में प्रयत्नशील रहते हैं। और इन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सिक्योरिटी डायलेमा होता है, हमेशा से स्टेट अपना जो सुरक्षा है उसको पूरा करने के लिए लगे रहते हैं। और इन्होंने ये भी कहा कि अगर अंतर्राष्ट्रीय जो अराजकता है उसको ख़त्म करना है तो एक वर्ल्ड सेंटर अथॉरिटी का होना आवश्यक है। और ख़ास बात यह है कि Neo Realism बिहेवियरलिज्म और जो सिस्टम अप्रोच है उससे काफ़ी इंस्पायर है। Neo Realism के चार इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं, जिनमें पहला प्रिंसिपल है सेल्फ हेल्प। इसका मतलब ये है कि जो स्टेट्स है केवल अपना भला सोचते हैं, अपने ही बारे में अच्छा सोचते हैं और दूसरों के बारे में कोई परवाह नहीं करते हैं।
दूसरा इसका प्रिंसिपल है सिक्योरिटी डायलेमा। इसका मतलब यह है कि स्टेट केवल अपनी ही सुरक्षा चाहते हैं और सुरक्षा को प्राप्त करने के लिए हमेशा से प्रयासरत रहते हैं। इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो सिक्योरिटी डायलेमा है यानी कि सुरक्षा को लेकर जो चिंता है वो हमेशा से रहती है। तीसरा प्रिंसिपल है एनार्की, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में हमेशा से जो एनार्की है यानी कि अराजकता है वो पाई जाती है, हमेशा बनी रहती है। और इसका चौथा प्रिंसिपल ये है कि रिलेटिव गेन्स। इसका मतलब ये है कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में स्टेट्स है इनको जो भी एक्शन ये करते हैं उसका समान रूप से फल मिलता है, यानी कि ऐसा नहीं होता है कि पावर्स जो है वो डिफरेंट डिफरेंट होगी, अलग अलग होगी। ये कहते हैं कि सभी को सापेक्ष गेन मिलता है, यानी कि समान रूप से लाभ मिलता है। अब हम Neo Realism के तीन इंपॉर्टेंट प्रकार को देख लेते हैं। तो इनमें पहला आता है ऑफेंसिव Realism, दूसरा इसमें आता है डिफेंसिव Realism और तीसरा इसमें आता है स्ट्रेटेजिक Realism. ऑफेंसिव Realism के जनक रहे हैं जॉन मर्शाइमर, स्ट्रेटेजिक Realism के जनक रहे हैं थॉमस शेलिंग, वहीं डिफेंसिव Realism के जनक रहे हैं मास्टनड्यूनो। वहीं जब हम बात करें ऑफेंसिव Realism की तो ये पावर को अधिक से अधिक चाहता है। स्ट्रेटेजिक Realism बात करता है कि अगर लीडर्स के सामने कुछ प्रॉब्लम आती है तो उसको वे रणनीतिक तरीके से सॉल्व करते हैं। वहीं डिफेंसिव Realism बात करता है कि स्टेट्स अधिक से अधिक सिक्योरिटी चाहते हैं। अब हम Neo Realism के कुछ इंपॉर्टेंट थिंकर्स को देख लेते हैं। तो इनमें पहला नाम आता है Kenneth Waltz का, दूसरा नाम आता है जोसेफ ग्रिको का, तीसरा नाम आता है वेरी वोजान का और चौथा नाम आता है ग्राहम टी एलिजन का, पांचवा नाम आता है सुसेन स्ट्रेंज का, छठा नाम आता है जॉन मर्शाइमर का और सातवां नाम आता है मास्टनड्यूनो का। Neo Realism के थिंकर्स में सबसे पहला नाम आता है Kenneth Waltz का। तो Kenneth Waltz American political scientist रहे हैं और ख़ास बात यह कि ये Neo Realism के सबसे महत्वपूर्ण थिंकर रहे हैं और इन्होंने Realism जो है उसको रिवाइज किया और Neo Realism यानी कि स्ट्रक्चरल Realism को आईआर में दिया। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने कहा कि जो बाइपोलर सिस्टम होता है वह अधिक स्टेबल होता है, पीसफुल होता है मल्टीपोलर सिस्टम की अपेक्षा। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया जिसका नाम है perilous lives of the weak states, जिसका मतलब यह है कि जो कमज़ोर स्टेट होते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ये हमेशा से एनार्की स्थापित करते हैं, अव्यवस्था स्थापित करते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, क्योंकि इनके लिए जो बड़े-बड़े स्टेट्स होते हैं वो संघर्ष चलता है आपस में। और ख़ास बात ये भी है कि इन्होंने जो न्यूक्लियर वेपन्स है इसको ज़रूरी बताया स्टेबिलिटी के लिए। और इन्होंने अपनी जो प्रमुख कृति है जिसका नाम है man the state and war, जो कि 1979 को पब्लिश होती है, इसमें इन्होंने आईआर के तीन इमेजेस की बात की, जिनमें पहला आता है द इंडिविजुअल, दूसरा आता है द स्टेट और तीसरा आता है द इंटरनेशनल सिस्टम। इन्होंने ये कहा कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है, इन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में तीनों ही जो इमेजेस है, चाहे इंडिविजुअल हो, स्टेट हो या फिर इंटरनेशनल सिस्टम हो, इन तीनों की इक्वल इंपॉर्टेंस होती है। Kenneth Waltz की जो थ्योरीज है उसकी तीन इंपॉर्टेंट विशेषताएं रही है, जिनमें पहली जो विशेषता है उसका नाम है एनार्की, यानी कि ये कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एनार्की पाई जाती है। दूसरी विशेषता है कि ये बोलते हैं कि जो स्टेट्स होते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, इनकी फंक्शनल इक्वालिटी होती है, यानी कि सभी स्टेट का जो प्राइमरी गोल है वो यही होता है कि अपने आप को सुरक्षित रखें, अपनी सिक्योरिटी को मैक्सिमाइज कर सके। और तीसरा फंक्शन है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कैपेबिलिटीज़, यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो पावर्स होती है उनको समान रूप से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, सभी जो है वो रिलेटिव गेन्स को प्राप्त करते हैं। आपको स्क्रीन पर Kenneth Waltz के जितने भी वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट करें क्योंकि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। Neo Realism के अगले थिंकर का नाम आता है वेरी वुजान, और इनके बारे में खास बात यह है कि ये इंटरनेशनल रिलेशंस के जो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स है उसके एमेरिटस प्रोफेसर यानी कि सेवानिवृत्त प्रोफेसर रहे हैं। और ख़ास बात यह भी है कि आईआर का जो कोपेनहेगन स्कूल है उससे ये जुड़े हैं और इस बात को आपको अच्छे से याद रखना है। और ख़ास बात ये भी है कि इन्होंने कॉम्प्लेक्स सिक्योरिटी का एक कॉन्सेप्ट दिया, जिसमें ये कहते हैं कि सभी स्टेट्स के लिए जो सिक्योरिटी है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन आजकल के दौर में ये कहते हैं कि जो सिक्योरिटी है वो कॉम्प्लेक्स हो गई है क्योंकि कुछ ऐसी नेचुरल बैरियर्स आ गई है जैसे ओशियंस, डेजर्ट्स, माउंटेन जो रेंजेस होती है उसकी वजह से जो सिक्योरिटी है वो कॉम्प्लेक्स हो गई है। और स्क्रीन पर आपको जितने भी इनके वर्क्स दिखाई दे रहे हैं इनको आप अच्छे से नोट कर लें क्योंकि आपके एग्जाम के लिए ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Neo Realism में अगले थिंकर का नाम आता है ग्राहम टी एलिसन। तो ये अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं और नियो रियलिस्टिक थिंकर रहे हैं। इन्होंने एक इंपॉर्टेंट थिंकर दिया Neo Realism के अंतर्गत जिसका नाम है ब्लैक बॉक्स। ये कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में स्टेट्स के द्वारा जो भी एक्टिविटीज़, जो भी एक्शन किए जाते हैं उसको हम नहीं जान पाते हैं क्योंकि वे एक ब्लैक बॉक्स की तरह होते हैं। जिस तरह से ब्लैक बॉक्स के अंदर जो कुछ होता है हमें दिखाई नहीं पड़ता है, उसी तरह से जो स्टेट्स के एक्शंस होते हैं, पॉलिसीज़ होती हैं, स्टेप्स होते हैं, उनको हम नहीं जान पाते हैं, हमारे लिए वे अननोएबल होते हैं। तो इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स भी रहे हैं जिनमें पहला आता है एसेंस ऑफ डिसीजंस, दूसरा आता है रीमेकिंग फॉरेन पॉलिसी और तीसरा आता है अवॉइडिंग न्यूक्लियर एनार्की। अगले थिंकर का नाम आता है सुसैन स्ट्रेंज। तो सुसैन स्ट्रेंज ब्रिटिश स्कॉलर और आईआर के थ्योरिस्ट रहे हैं।
खास बात यह है कि वे अपने आप को एक नियो रियलिस्टिक थिंकर कहती है और इनके कुछ आइडियाज़ हैं जो आपको याद रखने हैं, जैसे international political economy, structural power, best failure और कैजिनो कैपिटलिज्म। इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स भी है जैसे कैजिनो कैपिटलिज्म, दूसरा है स्टेट्स एंड मार्केट्स, तीसरा है the retreat of the state और चौथा है मैड मनी। तो इनके जितने भी वर्क्स हैं उनको आप अच्छे से याद कर लें। अब हम बात कर लेते हैं जॉन मर्शाइमर की। तो इनका जन्म होता है चौदह दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को और John Mearsheimer US political scientist रहे हैं और ख़ास बात यह कि ये ऑफेंसिव रियलिस्टिक थिंकर रहे हैं Neo Realism के अंतर्गत। और इन्होंने जो Kenneth Waltz है उसको एक डिफेंसिव रियलिस्ट के नाम से जाना, यानी कि इन्होंने बताया कि जो Kenneth Waltz के विचार है वे डिफेंसिव Realism से मिलते जुलते हैं, इसीलिए Kenneth Waltz एक डिफेंसिव रियलिस्ट हैं। इनके कुछ वर्क्स रहे हैं जिनमें शामिल है पहला the tragedy of the great power politics, दूसरा आता है कन्वेंशनल डिटरेंस। अब हम लास्ट में Realism और Neo Realism के बीच डिफरेंस को देख लेते हैं। तो एक तरफ है Realism, दूसरी तरफ है Neo Realism. तो Realism कहता है कि जो स्टेट्स होते हैं वे इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के की एक्टर्स होते हैं, यानी कि वे ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हालांकि दूसरी तरफ Neo Realism कहता है कि जो इंटरनेशनल स्ट्रक्चर्स होते हैं उनकी स्टडी करना ही बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जो स्ट्रक्चर्स है उनको समझना होगा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। दूसरी तरफ Realism फोकस करता है यूनिवर्सल इगोइज्म। Realism कहता है कि जो मनुष्य है वो अहमवादी होता है, मतलब खुद पर घमंड करता है, खुद को ही सर्वोच्च मानता है। उसी तरह से स्टेट्स भी सर्वोच्च होते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। दूसरी तरफ Neo Realism कहता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में है वो एनार्किकल इंटरनेशनल सिस्टम पाया जाता है। हालांकि Realism भी एनार्की को बल देता है, यानी कि एनार्की को मानता है। वहीं अगला जो डिफरेंस है वो ये है कि स्टेट्स जो है की एक्टर्स मानता है Realism, यानी कि स्टेट्स ही प्रमुख भूमिका निभाता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। लेकिन Neo Realism कहता है कि जो नॉन स्टेट एक्टर्स होते हैं जैसे एनजीओज, एमएनसीज, टीएनसीज, इनका भी बहुत बड़ा रोल होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। वहीं एक तरफ Realism जहां बात करता है ह्यूमन नेचर की इन आईआर में, वहीं दूसरी तरफ जो Neo Realism है ये लेस इंपॉर्टेंस देता है ह्यूमन नेचर को आईआर में। और एक और ख़ास बात ये भी है कि Realism बोलता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में पीस और स्टेबिलिटी के लिए मल्टीपोलर वर्ल्ड आवश्यक है, जबकि Neo Realism कहता है कि बाइपोलर सिस्टम ही पीस और स्टेबिलिटी के लिए आवश्यक है। वहीं एक तरफ Realism कहता है कि पावर को मैक्सिमाइज स्टेट करते हैं, यानी कि अधिक से अधिक पावर चाहते हैं, जबकि Neo Realism कहता है कि स्टेट सिक्योरिटी चाहते हैं, अपनी सिक्योरिटी को मैक्सिमाइज करना चाहते हैं।
Realism ये बोलता है कि स्टेट्स के पास अनइक्वल पावर होती है, जबकि Neo Realism कहता है कि सभी स्टेट्स को बराबर मात्रा में रिलेटिव गेन्स मिलते हैं, यानी कि बराबर लाभ मिलते हैं। एक तरफ Realism कहता है कि साइंटिफिक Realism होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, क्योंकि राज्य तार्किक बिहेव करता है। वहीं Neo Realism कहता है कि स्ट्रक्चरल Realism यानी कि जो संरचनाएं होती है उनका बहुत बड़ा रोल होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में। वहीं Realism बोलता है कि जो पावर होती है वो दोनों मीन भी होती है और एंड भी होता है। लेकिन दूसरी तरफ जो Neo Realism है ये बोलता है कि जो पावर है वो सिर्फ स्टेट के अपने जो इंटरेस्ट्स हैं उनको गेन करने के लिए पावर एक मीन के रूप में यानी कि एक साधन के रूप में भूमिका निभाता है। यूनिट फिफ्थ में अब हम डिस्कस करेंगे Constructivism को। Constructivism को हम हिंदी में कहते हैं रचनावाद। तो सबसे पहले अब हम यही समझ लेते हैं कि Constructivism क्या होता है। तो जब हम बात करते हैं Constructivism की, तो इंटरनेशनल रिलेशन में Constructivism एक ऐसी सोशल थ्योरी है जो इस बात पर बल देती है कि जो पॉलिटिकल और सोशल वर्ल्ड है आईआर में, इसको जो है ह्यूमन जो कॉन्शियसनेस होती है, कलेक्टिव आइडियाज़ होता है, वैल्यूज़ होती है, अजम्पशंस होती है, उनको जो है यानी कि इन सभी चीज़ों के द्वारा जो पॉलिटिकल और सोशल वर्ल्ड होता है आईआर में, इन सभी चीज़ों के द्वारा शेप दिया जाता है, आकार दिया जाता है। यानी कि आप ये भी कह सकते हो कि जो ह्यूमन बीइंग है उनकी जो कॉन्शियसनेस है, कलेक्टिव आइडियाज़ है, वैल्यूज़ है, अजम्पशंस है, इनके द्वारा ही पॉलिटिकल और सोशल वर्ल्ड को कंस्ट्रक्ट किया जाता है आईआर में, ना कि केवल जो मटेरियल फैक्टर्स होते हैं उनके द्वारा। तो खास बात ये भी है कि identities are the basis of interest, जो ये कोट है इसको Alexander Wendt ने दी थी। ये बोलते हैं कि जो आइडेंटिटीज़ होती है यानी कि पहचान होती है, ये हितों का आधार होता है। अब हम Constructivism के कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरिस्ट को देख लेते हैं। तो इनमें शामिल है, पहला नाम आता है Nicholas Onuf का, दूसरा नाम आता है Alexander Wendt का, तीसरा नाम आता है जॉन रूगी का, चौथा नाम आता है फ्रेडरिक कैरेट्सोविल, पांचवा नाम आता है इमैनुअल एडलर, छठा नाम आता है वार्नेट और सातवां नाम आता है थॉमस बेस्टेकर, आठवां नाम आता है जेफरी टी चैकल और नाइन्थ नेम आता है मार्था फिनमोरे और टेंथ नेम आता है थियोडोर हॉफ। अब हम Constructivism के की आइडियाज़ को देख लेते हैं। तो पहला और सबसे प्रमुख आइडिया यही है कि Constructivism कहता है कि जो वर्ल्ड है यानी कि दुनिया है ये सोशली कंस्ट्रक्टेड है, सामाजिक रूप से इसका निर्माण हुआ है। और ये कहता है कि जो इंटरनेशनल रिलेशन है ये पॉलिटिकल और जो सोशल कंस्ट्रक्शन है इसी का ये नतीजा है जो लोगों के द्वारा बनाया गया है। और ये Realism, Neo Realism, लिबरलिज्म और नियो लिबरलिज्म कि क्रिटिसिज्म करता है क्योंकि ये सारी विचारधाराएं जो मटेरियल प्रोडक्ट्स होते हैं उनको फोकस करता है। इसी तरह से जो Constructivism है, पावर और जो मटीरियलिज्म है इसको रिजेक्ट करता है और ये फोकस करता है human consciousness, idea, cooperation, values और नॉलेज एंड फेथ। ये बोलता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में यही जो चीज़ें हैं, यही जो वैल्यूज़ है, ये काम आती है। और ये ये भी बोलता है कि जो गवर्नमेंट है, जो स्टेट्स है, ये सोशली कंस्ट्रक्टेड है ह्यूमंस के द्वारा। और ख़ास बात ये भी है कि जो नेशंस और जो नेशनल आइडेंटिटी है या फिर नेशनलिज्म है, ये भी सोशली कंस्ट्रक्ट किए गए हैं लोगों के द्वारा, लोगों की जो नॉलेज है, वैल्यूज़ है, कॉन्शियसनेस है, आइडिया है, उसके द्वारा। और ख़ास बात यह है कि Constructivism कहता है कि जो ह्यूमन कॉन्शियसनेस है और जो कलेक्टिव आइडियाज़ है लोगों के, ये आईआर का कोर है, यानी कि आईआर में हम इन दोनों चीज़ों की स्टडी करते हैं। अब हम Constructivism के बारे में कुछ की पॉइंट्स को भी देख लेते हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसका डेवलपमेंट होता है नाइनटीन एटीज़ में और ख़ास बात यह है कि ये एक पोस्ट पॉजिटिविज्म नोशन है आईआर में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो Constructivism की टर्म है इसको कॉइन किया था निकोलस होनफ ने, और जो निकोलस होनफ है और जो Alexander Wendt है इनको आईआर में जो Constructivism है उसके की थ्योरिस्ट के रूप में जाना जाता है। और Constructivism एक रिएक्शन है जो Neo Realism और जो नियो लिबरलिज्म रहा है उसके प्रति। और Constructivism को एक सोशल Constructivism यानी कि सामाजिक रचनावाद के रूप में जाना जाता है। Constructivism के सबसे प्रमुख और सबसे पहले थिंकर का नाम आता है निकोलस ओनफ। इनका जन्म होता है 1941 को और ये यूएस के कंस्ट्रक्टिविस्ट स्कॉलर रहे हैं आईआर में। और ख़ास बात यह है कि इन्होंने अपनी प्रमुख कृति वर्ल्ड ऑफ आवर मेकिंग में उन्नीस सौ नवासी को Constructivism नामक शब्दावली को गढ़ा। इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं जिनमें पहला आता है वर्ल्ड ऑफ आवर मेकिंग, दूसरा आता है making sense making worlds constructivism in social theory and international relations, और तीसरा आता है nations markets and war. Constructivism के दूसरे इंपॉर्टेंट थिंकर का नाम है Alexander Wendt. इनका जन्म होता है 1954 को और ये भी यूएस के कंस्ट्रक्टिविस्ट थिंकर रहे हैं आईआर में। और ख़ास बात यह है कि जहां एक तरफ निकोलस ओनफ ने Constructivism को कॉइंड किया, दूसरी तरफ इन्होंने यानी कि वेंड ने अपनी प्रमुख कृति social theory of international politics में Constructivism को पॉपुलराइज किया। और इन्होंने फेमसली कहा भी था, anarchy is what states make of it, यानी कि अराजकता वह होती है जो स्टेट स्वयं ही इसे बनाते हैं।
इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं, जिनमें पहला आता है anarchy is what states make of it, the social construction of power politics. ये 1992 में इनका बेसिकली एक ऐसे था। वहीं इनकी दूसरी राइटिंग है social theory of international politics, जो कि इनकी अक्षय कृति है, जो 1999 को पब्लिश होती है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो वेंड है, इन्होंने अपनी प्रमुख कृति जो social theory of international politics है, जो 1999 को पब्लिश होती है, ये इन्होंने वॉल्ट की जो प्रमुख कृति है a theory of international politics, उसको रिस्पॉन्स करने के लिए इन्होंने अपनी प्रमुख कृति लिखी थी। और इन्होंने जो वॉल्ट की थ्योरी है इसको एक ओवर मटीरियलिज्म के रूप में क्रिटिसाइज किया। यानी इनका मानना यह था कि वॉल्ट ने अपनी थ्योरी में जो मटीरियलिज्म है उसको ज़्यादा फोकस किया, इस वजह से इन्होंने क्रिटिसाइज किया। और ये आगे लिखते हैं अपनी इस कृति में कि एनार्की वो नहीं है जो नियोरियलिस्टिक्स कहते हैं कि किसी एक जो गवर्नमेंट है या फिर जो संस्था है उसके अभाव में अनार्की होती है, बल्कि ये कहते हैं कि अनार्की जो स्टेट की वैल्यूज़ होती है, आइडियाज़ होता है या फिर बिलीफ्स होते हैं उसके द्वारा बनाया जाता है। और आगे ये लिखते हैं कि जो इवन इंटरेस्ट होते हैं, आइडेंटिटी होती है या फिर स्टेट की जो पावर होती है उसको भी आइडिया के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया जाता है, क्रिएट किया जाता है। इस प्रकार से जो एनार्की होती है वो स्टेट के द्वारा ही क्रिएट की जाती है, जो स्टेट खुद बनाते हैं। एनार्की कोई एब्सेंस ऑफ वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है। और ख़ास बात यह है कि Alexander Wendt ने जो एनार्की है उसके तीन कल्चर इन्होंने बताए हैं, जिनमें पहला है हॉब्सियन कल्चर, दूसरा है लोकियन कल्चर और तीसरा है कांटियन कल्चर। ये बोलते हैं कि इन्हीं के विचारों से हमें अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो एनार्की है उसका पता चलता है, उसके विकास का जो पता है वो हमें मालूम पड़ता है। Constructivism के अगले प्रमुख थिंकर है फ्रेडरिक क्रेटॉसविल। तो जब हम बात करते हैं इनकी, तो इनका जन्म होता है 1944 को और ये भी एक जर्मन इंटरनेशनल पॉलिटिकल थिंकर रहे हैं। और ख़ास बात यह है कि ये भी जो Constructivism है उसके प्रमुख रिप्रेजेंटेटिव रहे हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में। इनके कुछ प्रमुख वर्क्स है, जिनमें पहला आता है रूल्स नॉर्म्स एंड डिसीजंस, दूसरा आता है द पजल्स ऑफ पॉलिटिक्स। और ख़ास बात यह भी है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में इन्होंने दो प्रकार के जो रूल होते हैं या फिर नॉर्म्स होते हैं उसकी बात की, जिनमें पहला आता है कंट्रोलिंग रूल। इसके द्वारा ये होता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ऐसे रूल्स या नॉर्म्स बने होते हैं जिसके द्वारा स्टेट की जो एक्टिविटी है उसको कंट्रोल किया जाता है ताकि कुछ स्टेट की हेजेमनी विश्व पर ना हो। वहीं दूसरा है कंस्ट्रक्टिंग रूल। इसके द्वारा ऐसे रूल्स होते हैं जिनके द्वारा दुनिया में कुछ कंस्ट्रक्ट किया जाता है, इंस्टीट्यूशन, स्टेट, इन सभी को बनाया जाता है, कंस्ट्रक्ट किया जाता है सोशली और पॉलिटिकली। तो इस लेक्चर में हमने I R theories के पांच इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को डिस्कस किया। आई होप आपने इसमें एडुटेनमेंट किया होगा।
और अगर आपने यहाँ तक देखा है तो मुझे बहुत खुशी है और मेरे लिए ये प्लेजर का मोमेंट है।